Hello students, welcome to Magnet Brains. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे से होंगे। My name is Neha Verma from Magnet Brains. So students, Magnet Brains एक ऐसा यूट्यूब चैनल है जहां आपको किंडरगार्टन मींस केजी से क्लास ट्वेल्व तक आपको आपके पूरे सिलेबस का वीडियो मिलता है, वो भी हंड्रेड परसेंट फ्री। यस स्टूडेंट्स, यहां से पढ़ाई करने का, यहां से वीडियो देखने का आपको कोई भी पेमेंट नहीं करना पड़ता। तो चलिए शुरू करते हैं आज की पढ़ाई। स्टूडेंट्स, कक्षा चार का हम हिंदी कर रहे हैं और इसमें कर रहे हैं हम पार्ट चार। यस, पार्ट चार हमारा क्या था? पापा जब बच्चे थे। यस स्टूडेंट्स, ये पार्ट बड़ा ही मजेदार था, हमने अच्छे से पूरा पार्ट किया, हमने इसका अभ्यास भी किया, राइट। अब इसी पार्ट में एक और कहानी दी गई है जिसका नाम है एक साथ तीन सुख। ठीक है, एक साथ तीन सुख मतलब किसी को एक साथ तीनों चीजें मिल जाना। मान लीजिए कभी एक एग्जाम्पल के तौर पर अगर आपका मन कर रहा है कि आज आपको मीठा भी खाना है, आपको नमकीन भी खाना है, आपको कुछ ठंडा ठंडा भी पीना है, और मान लो तीनों चीजें आपको एक साथ मिल जाएं, तो वो होगा एक साथ तीन सुख मिलना। ठीक है, तो चलो इस कहानी में क्या है तीन सुख, ये देखते हैं। ठीक है, चलिए। सो स्टूडेंट्स, ये है हमारी कहानी एक साथ तीन सुख। ठीक है, तीन यात्री किसी शहर में से जा रहे थे। तीन यात्री थे। यात्री कौन होता है? जो यात्रा करते हैं, एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं। ठीक है, हम उन्हें बोलते हैं यात्री। तो तीन यात्री थे जो शहर में से, तीन यात्री किसी शहर में से जा रहे थे, माने वो किसी शहर से गुजर रहे होंगे, किसी शहर में से जा रहे होंगे। तभी एक सिक्का दिखाई दिया उनको। जमीन पर क्या दिखाई दिया? एक सिक्का। क्या दिखाई दिया उनको जमीन पर? एक एक सिक्का दिखाई दिया। ठीक है, एक कॉइन, एक सिक्का दिखाई दिया। किसको दिखाई दिया? तीन यात्रियों को। तो उन्होंने क्या बोला? आहा सिक्का, माने तीनों को एक साथ सिक्का दिखा। ठीक है, बड़े खुश हो गए कि अरे पैसे मिले, सिक्का मिला। फिर क्या हुआ आगे देखते हैं। हम सबने इसे एक साथ देखा इसलिए यह हम सबका है। तो एक यात्री क्या बोला? इस सिक्के को हम सबने एक साथ देखा, माने तीनों यात्रियों ने एक साथ सिक्के को देखा। तो क्या बोला उसने? इसीलिए ये सिक्का हम सबका है, माने हम तीनों का इस सिक्के पर अधिकार है। ठीक है, हाँ हाँ, क्यों ना हम कुछ खरीद कर आपस में बांट लें। तो क्या बोला दूसरे यात्री ने? हाँ हाँ बिल्कुल, हम तीनों ने एक साथ सिक्का देखा तो हम सबका इस पर पूरा पूरा अधिकार है। तो अब सिक्के को कैसे बांटेंगे? तो एक काम करते हैं, इससे कुछ चीज खरीद लेते हैं, है ना, और आपस में बांट लेंगे। ठीक है, ठीक है, पर क्या खरीदे? अब तीसरे यात्री ने बोला, बिल्कुल ठीक है, कोई चीज खरीदते हैं, लेकिन खरीदे क्या जो आपस में बांट सके। मेरा तो मन मीठी चीज खाने का कर रहा है। अब एक यात्री ने फिर बोला, अरे मेरा मन तो कुछ मीठा मीठा खाने का कर रहा है। ठीक है, पर कोई मीठी चीज खरीदेंगे। फिर दूसरे यात्री ने क्या बोला, ठीक है तो मीठी चीज ही खरीदेंगे। ठीक है। तीसरा यात्री बोला, पर मुझे तो प्यास बुझाने के लिए कुछ चाहिए। अब तीसरा यात्री क्या बोला, मुझे तो प्यास लग रही है तो मुझे तो कुछ प्यास बुझाने के लिए चाहिए। अब देखो तीनों ने, पहले ने बोला चलो कुछ मीठा खाते हैं, दूसरा मान गया। तीसरा क्या बोला, नहीं मुझे तो प्यास लगी है तो कुछ प्यास बुझाने के लिए खरीदते हैं। ठीक है, अब देखो आगे क्या होता है। एक मिठाई ही बहुत है, मुझे तो कई चाहिए। तो क्या हुआ, एक यात्री ने बोला एक मिठाई ठीक है, दूसरे ने क्या बोला, ठीक है मुझे तो लेकिन कई मिठाई मिठाइयां चाहिए। तो तीसरा क्या बोला, मुझे प्यास लगी है। माने दो लोग तो, एक ने बोला मिठाई ले लो, दूसरा क्या बोला मुझे तो बहुत सारी मिठाइयां चाहिए, तीसरा क्या बोला मुझे तो प्यास लगी है। अब देखो हो गई ना यहाँ पे समस्या, एक को एक मिठाई चाहिए, एक को बहुत सारी मिठाइयां चाहिए और एक को तो प्यास लगी है। अब क्या करें कि उसके बाद वहीं से एक बुजुर्ग, एक बूढ़ा आदमी जा रहा था। तो बूढ़ा आदमी उन लोगों के पास आया और उनसे बोला, क्या बात है, आप लोग झगड़ा क्यों कर रहे हैं? अब वे तीनों झगड़ने लगे। एक ने बोला मुझे एक मिठाई चाहिए, दूसरा बोला मुझे कई मिठाइयां चाहिए, तीसरा बोला मुझे तो प्यास लगी है, मुझे पीने के लिए कुछ चाहिए। तो वो लोग झगड़ा लड़ाई करने लगे। तो वो जो बूढ़ा आदमी था वो वहां आया और उसने बोला, क्या हुआ, आप लोग लड़ाई झगड़ा क्यों कर रहे हैं? तीनों ने बूढ़े को समस्या बताई। तो तीनों ने अपनी जो समस्या थी वो बूढ़े आदमी को बताई। फिर क्या हुआ, बूढ़े आदमी ने कुछ सोचा, फिर उसने बोला अरे बस इतनी सी बात, बड़ा आसान सा उपाय है। तो बूढ़े ने क्या बोला, इतनी सी बात पे झगड़ रहे हो, इसका तो बड़ा आसान सा उपाय है। फिर उसने क्या उपाय बताया, देखिए, कुछ अंगूर खरीद लीजिए। तो बूढ़े ने क्या उपाय दिया, कुछ अंगूर खरीद लीजिए, अंगूर खरीदो, ये तो मीठे हैं, ये तो बहुत सारे हैं। तो क्या हुआ, अंगूर तो मीठे भी होते हैं, क्योंकि एक यात्री को तो मीठा खाना था, दूसरे यात्री को जो भी चीज चाहिए थी वो बहुत सारी चाहिए थी। तो उसने क्या बोला, अरे ये तो बहुत सारे भी हैं, और तीसरे को तो प्यास लगी थी, तो अंगूर से हमको, जब हम अंगूर खाते हैं तो उसके अंदर पानी रस भी भरा होता है, तो उसकी प्यास भी बुझ गई। तो तीनों की समस्या सॉल्व हो गई।
एक को मीठा खाना था उसे मीठा मिल गया, एक को बहुत सारा खाना था उसको वो भी मिल गया, एक को प्यास लगी थी उसकी प्यास भी बुझ गई, है ना। तो उस बुजुर्ग ने, उन्होंने फिर क्या बोला, उस बुजुर्ग ने हमारी ने हमारी समस्या बड़ी आसानी से हल कर दी। फिर तीनों यात्रियों ने क्या बोला, अरे वाह, हम तो लड़ाई झगड़ा कर रहे थे, लेकिन देखो उस बुजुर्ग ने हमारी समस्या कितनी आसानी से हल कर दी। तो देखा स्टूडेंट्स आपने, इन यात्रियों को एक साथ तीन सुख मिल गए, मिल गए ना। तो इसे कहते हैं एक साथ तीन सुख। ओके स्टूडेंट्स, तो इस कहानी का जो एक्सप्लेनेशन है वो आपको मैग्नेट ब्रेन की वेबसाइट पर मिल जाएगा। गूगल करिए, हमारी वेबसाइट डालिए W W magnet brains, W W W magnet brains dot com, ये पेज ओपन होगा। इसमें class 4 पे क्लिक करिए, यहाँ पे क्लासेस दिए ना स्टूडेंट्स, class 4 पे जाइए क्योंकि हम class 4 का पढ़ रहे हैं, ठीक है। उसके बाद class 4 के सारे सब्जेक्ट ओपन हो जाएंगे। हिंदी रिमझिम पे क्लिक करिए, हमारे पूरे चैप्टर्स आ जाएंगे यहाँ पे, जितने हमने अभी तक पढ़े हैं Chapter 1 से, और आगे जो हम पढ़ेंगे वो भी आपको यहाँ पे मिल जाएंगे एक के बाद एक। ओके स्टूडेंट्स, जो पढ़ना है वो आप देख सकते हो। तो ये सब कुछ आपको मिलता है Magnet Brains पर। यहाँ पर आपको और क्या-क्या मिलता है स्टूडेंट्स, यहाँ आपको किंडरगार्टन मींस केजी से क्लास 12 तक ऑनलाइन स्कूल एजुकेशन बिल्कुल फ्री में मिलती है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो बस कहीं और जाने की जरूरत ही क्या है, राइट। अब हम मिलेंगे फिर से एक नई वीडियो में नए पार्ट के साथ। Till then bye bye, take care.